आज हम लोग rpsc द्वारा 2nd ग्रेड पोस्ट के लिए जो आवेदन आमंत्रित किए गए हैं वो फॉर्म भरने के लिए जब आप कोशिश करते हैं तो सबसे पहले आपसे वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवाया जाता है। यानी rpsc से आप किसी भी प्रकार का फ़िलहाल या भविष्य में आवेदन करना चाहेंगे तो आपके पास वन टाइम रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। बिना रजिस्ट्रेशन के आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में वन टाइम रजिस्ट्रेशन आप rpsc पोर्टल पर किस प्रकार से करेंगे उसकी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जानेंगे। उसमें आपको क्या-क्या डिटेल्स फीड करनी होगी, आप लोगों के पास पहले से क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होने ज़रूरी है, ये सारी चीज़ें हम लोग प्रैक्टिकली करके इस वीडियो में बताने का प्रयास करेंगे। वीडियो प्रारंभ करने से पहले मैं निवेदन करना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा साथियों। चलिए सीधा हम लोग चलते हैं एसएसओ पे। आप लोग एसएसओ आए, यहाँ अपनी आईडी डाल दें। साथियों वीडियो कुछ लंबा अवश्य बनेगा, लेकिन मैं वीडियो लंबा इसलिए बनाता हूँ ताकि आप लोगों को डिटेल से पूरी जानकारी समझ में आए। आप लोग देखते हैं यूट्यूब पे काफ़ी लोग शॉर्ट वीडियो बना करके उसका कचरा करके छोड़ देते हैं और लोगों को अधिकतर समझ भी नहीं आता। मेरे अधिकतर वीडियो लंबे बनते हैं, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। आप लोगों को ये सिटीजन ऐप्स में यदि आपके सामने रिक्रूटमेंट पोर्टल नहीं आ रहा है तो यहाँ अदर्स करें और यहाँ आर ई लिखें, आर ई, तो यहाँ रिक्वायरमेंट पोर्टल जो ये आपके सामने शो कर रहा है, एक रिक्वायरमेंट पोर्टल ये करेगा और एक पोर्टल टू करेगा, तो आपको फर्स्ट वाले पे करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ rpsc वाला फॉर्म आ रहा होगा, senior teachers grade second exam. ठीक है साथियों, आप जैसे ही इस पर अप्लाई करेंगे ये आपको बोलेगा आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन बकाया है, इसलिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन करें। आप यहाँ ओके करें, आपको सीधा वन टाइम रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर ले जाया जाएगा। यहाँ सबसे पहले जो भी राजस्थान राज्य के कैंडिडेट हैं उनके लिए जन आधार होना अनिवार्य है। ठीक है, जिनके भी जन आधार कार्ड नहीं बना हुआ है उनको जन आधार कार्ड बनवाना पड़ेगा। बिना जन आधार कार्ड के राजस्थान में किसी भी प्रकार के आवेदन फॉर्म नहीं भरे जा पा रहे हैं। यानी आप लोगों को यदि किसी भी प्रकार का फॉर्म भरना है तो जन आधार कार्ड का होना अनिवार्य है। ठीक है साथियों, तो जन आधार कार्ड में अब यहाँ एक समस्या और आपके सामने आएगी कि जन आधार कार्ड और आधार कार्ड दोनों आपस में लिंक हो, यानी जन आधार कार्ड में आपके आधार नंबर फीड होने ज़रूरी है। और यदि जन आधार कार्ड में आपके नाम में, पिता के नाम में, डेट ऑफ बर्थ में यदि एक परसेंट भी अंतर है तो वो स्वीकार्य नहीं होगा। इसीलिए आपके यदि जन आधार कार्ड में करेक्शन है, यानी जन आधार कार्ड की डिटेल में कोई करेक्शन है जो कि आपकी मार्कशीट के अनुसार नहीं है, सबसे सही और ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट गवर्नमेंट द्वारा टेंथ की मार्कशीट को माना जाता है। इसीलिए आप सारे डॉक्यूमेंट्स चेक कर लें और अपनी टेंथ की मार्कशीट के अनुसार वो बने हुए होने अनिवार्य है। ठीक है।
तो यहाँ जन आधार नंबर डालें। यहाँ आप है वो जन आधार की आईडी, यदि आप जन आधार में करेक्शन करते हैं, किसी भी प्रकार का करेक्शन आपने जैसे अभी किया है, तो आप पर्ची नंबर डालेंगे तो आपकी पर्ची नंबर से करेक्शन किया हुआ डाटा शो हो जाएगा, यानी आप उसी समय करेक्शन करके आप आवेदन कर पाएंगे। ठीक है साथियों, और करेक्शन कंप्लीट होने में है वो टाइम लगता है, तो आप लोगों को उसका वेट नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी। आप करेक्शन करें, करेक्शन करके आईडी से जो कि जन आधार जो पर्ची निकलती है यहाँ फेच मेंबर करेंगे, यानी उस जन आधार में जितने मेंबर होंगे उनका नाम आ जाएगा। जैसे ही आपके नाम के सामने आप क्लिक करें, वेरीफाई करें, ये आपकी डिटेल आ गई, जन आधार नंबर आ गया, आधार नंबर सब कुछ आ गया। अब जैसे ही आप सेंड ओटीपी करेंगे, आपके जो जन आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा। ठीक है साथियों, वो ओटीपी आपको यहाँ डालनी है। जैसे ही आप ओटीपी वेरीफाई करेंगे, ओके करेंगे, तो आपकी डिटेल आपके सामने आ जाएगी, सारी डिटेल। यहाँ आपको अपनी ईमेल आईडी, नाम, पिता का नाम सब कुछ डालना होगा। ठीक है, ये डिटेल सब जन आधार से आ रही है। आपकी टेंथ की मार्कशीट के अनुसार ये सारा चीज़ होना चाहिए। अगर आपका gender, mother name, father name, mobile number सब कुछ यदि कोई करेक्शन है तो आप पहले जन आधार में करेक्शन करेंगे, तब जाके ये आगे जाके आएगा। ठीक है, यहाँ आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और वेरीफाई ईमेल। जैसे ही वेरीफाई ईमेल करेंगे, आपके पास ईमेल में मेल, एक मेल आएगा ईमेल आईडी पे, उस मेल में आपके ओटीपी आएगी। तो आप लोगों को मेल खोल के मेल आईडी यहीं वही डालें जो आप हमेशा यूज़ करते हैं। ठीक है साथियों, यहाँ जैसे ही आप करेंगे आपके मेल आईडी पे ओटीपी आ जाएगा, वो ओटीपी डाल के आपको verify OTP, OTP verified, okay. आपकी मेल आईडी यहाँ फिट हो गई। वेरीफाई otr करना है अब आपको, वन टाइम रजिस्ट्रेशन वेरीफाई। यहाँ अच्छी तरह से देख लें, नाम, mother name, father name, date of birth, ये पांच चार चीज़ें हैं वो एडिटेबल नहीं होगी, आप इसको कभी भी है वो चेंज नहीं कर पाएंगे। किसी भी प्रकार का आवेदन भरेंगे, अधिकतर लोगों के समझ आती है कि यार मेरे फॉर्म भरने में माता के नाम या पिता के नाम, डेट ऑफ बर्थ में मेरी मिस्टेक हो गई, उसी से बचने के लिए गवर्नमेंट द्वारा ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवाया जा रहा है। आप इसको अच्छी तरह से देख लें। फाइनली सबमिट, ये वापस ओटीपी देगा आपको, हर बार ओटीपी आएगी तो ओटीपी डाल करके आपको इसको वेरीफाई करना है। ओटीपी वेरीफाइड, ठीक है। Your detail have been saved to your one time registration number इतना इतना, now you can fill your application form. अब आप है वो फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है साथियों, अब आपके सामने नीचे यहाँ पर्सनल डिटेल आई, इसमें आप एक बार सारी चीज़ें दोबारा से भर लें। Candidate name, यहाँ कैंडिडेट का नाम हिंदी में डाला जाना है, जो भी आपका हिंदी में नाम हो वहाँ वो यहाँ से टाइप कर सकते हैं, और यदि आपके पास गूगल इंडिक टूल्स है तो आप उससे भी टाइप करके एक्सेप्ट। यहाँ फादर नेम आपको हिंदी में डालना है और एक्सेप्ट। मदर नेम यहाँ इंग्लिश में डालना है और यहाँ हिंदी में लिख करके एक्सेप्ट करना है। यदि आप मैरिड हैं तो यहाँ मैरिड जो भी आपकी कैटेगरी है वो इनमें से सेलेक्ट करें। यहाँ यदि आप मैरिड हैं तो पति या पत्नी का नाम डालें इंग्लिश में और यहाँ हिंदी में डालना है और एक्सेप्ट। यहाँ आपके रजिस्ट्रेशन नंबर, यदि आप मैरिड हैं और मैरिड के रजिस्ट्रेशन नंबर, मैरिज सर्टिफिकेट के रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे डालने होंगे। क्या नंबर है वो नंबर यहाँ डालें, जैसा भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है। जो ऑनलाइन अभी कर रहे हैं उनके रजिस्ट्रेशन नंबर 15-16 डिजिट का, और जिनके पहले ऑफलाइन किया हुआ है तो दोनों मैरिज सर्टिफिकेट आपका अलाउ है। और यहाँ चाइल्ड इन बच्चों की संख्या 1 जून 2002 से पहले कितने थे और 1 जून 2002 के बाद कितने हैं वो आपको यहाँ पे डालना है टोटल। यहाँ आपकी अपनी सोशल कैटेगरी इनमें से चूज़ करनी है। स्पेशल कैटेगरी यदि आप विकलांग वगैरह हैं तो वो सिलेक्ट करें, और किस कैटेगरी के हैं आप, यहाँ आपको अपना रिलीजन चूज़ करना है, यहाँ बॉडी ऑफ मार्क्स करना है, पासपोर्ट नंबर यहाँ अगर आपके हैं तो डालना है, सेव एंड नेक्स्ट। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे अगला एड्रेस आएगा एड्रेस का। यदि आपके अल्टरनेटिव कोई ईमेल आईडी है तो वो डाल दें और यहाँ अपना पूरा एड्रेस लिखें। एड्रेस लिखने के बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, यहाँ आपकी पिन कोड डालने हैं। और यदि आपका एड्रेस, परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन जो पत्राचार पता है वो सेम है तो यह सेम एज एबू करना है, सेव एंड नेक्स्ट सक्सेसफुली हो जाएगा। अगले एड्रेस में do you belong to TSP area, यदि आप टीएसपी एरिया से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ टिक रखना है, अन्यथा नन वाले पे रखना है। फिर आपको अपना नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है यानी राष्ट्रीयता, उसके बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, यहाँ आपको अपना जिला चूज़ करना है, फिर तहसील, फिर विलेज। और आप यदि किसी दूसरे देश से भारत में शिफ्ट हुए हैं तो वो यस करें, यस करेंगे तो देश का नाम लिखना होगा और नहीं है तो नो रखें, सेव एंड नेक्स्ट। अगला आ रहा है एडिशनल कैटेगरीज, do you, क्या आप एक्स सर्विस मैन हैं, क्या आप स्पोर्ट पर्सन हैं, क्या आपने एनसीसी किया हुआ है। यदि इन कैटेगरी में से किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो आपको यस करना है, अन्यथा नो रखना है सभी में, ठीक है साथियों। और ये नीचे जो पाँच छः कैटेगरीज आ रही है इनमें से यदि कोई कैटेगरी आप पर लागू हो रही है, यानी इन किसी कैटेगरी में आप यदि बिलोंग करते हैं तो आप उसको चूज करें, अन्यथा इनको ऐसे ही डिससेलेक्ट रखें और सेव एंड नेक्स्ट। अब अगला आता है आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। इसमें सबसे बड़ी समस्या आ रही है लोगों को ये फीड करने में, ठीक है। तो आप यहाँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो यहाँ से ऐड करेंगे, और आपने यदि पहले कर रखी है जैसे मैंने की हुई है तो मैं आपको बता दूँ क्या क्या करना है। टेंथ क्लास के लिए सबसे पहले आप यहाँ सेकेंडरी करेंगे, यहाँ आपको टेंथ लेवल चूज़ करना है। यदि आपने आईटीआई कर रखा है तो आईटीआई और टेंथ है तो टेंथ। यहाँ बोर्ड का नाम है, आपने किस बोर्ड से दसवीं करी है, राजस्थान के जो भी अभ्यर्थी हैं जिन्होंने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर से किया है, उन लोगों को R B S C tenth ये वाला चूज़ करना है। जिन्होंने सी बी एस ई से किया उनको ये करना है, और कई साथियों ने अदर्स यूनिवर्सिटी से किया है तो उनको सेकेंडरी करके और उसका नाम लिखना है, ठीक है। और यहाँ जो सब्जेक्ट्स ग्रुप आ रहा है इसमें सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है सभी लोगों के, तो यहाँ आपको जनरल डालना है। क्या डालना है यहाँ पे? जनरल। और सब्जेक्ट डिटेल यहाँ पे ऑटोमेटिकली जनरल एक आ जाएगा। और यहाँ अपनी जो बोर्ड है B S C R Ajmer वो लिखना है B S C R Ajmer. यहाँ आपको अपने टेंथ के रोल नंबर डालने हैं, यहाँ आपने कौन से सन में पास किया वो डालना है। ड्यूरेशन इन मंथ यानी टेंथ का है वो एक साल का कोर्स होता है तो बारह महीने लिखना है। और राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से ग्रेडिंग सिस्टम नहीं है, सी बी एस ई से ग्रेडिंग सिस्टम है, अपने यहाँ परसेंटेज सिस्टम है। आपको ये परसेंटेज चूज़ करना है, पास वाला नहीं करके परसेंटेज करना है। कितने परसेंटेज बने, टोटल मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, उसमें से आपके कितने नंबर आए। और यहाँ ये जो अपलोड डॉक्यूमेंट्स मांग रहा है, यदि आपके पास दसवीं की मार्कशीट की पीडीएफ तैयार है तो आप यहाँ से पीडीएफ अपलोड कर सकते हैं, और नहीं है तो भी बिना मार्कशीट के भी यहाँ से आप सेव कर सकते हैं, ठीक है। सेव सक्सेसफुली हो गया। अब अगला आपको ऐड करना है, यानी ट्वेल्थ क्लास के लिए। यहाँ ट्वेल्थ क्लास के लिए आपको है वो सीनियर सेकेंडरी चूज़ करना है। सीनियर सेकेंडरी के बाद यहाँ ट्वेल्थ लेवल वाला ऑप्शन आ रहा है वो चूज़ करें। नेम ऑफ एग्ज़ाम्स, ये बहुत सारे यहाँ कोर्स आ रहे हैं। आप जिस कोर्स से बिलोंग करते हैं, यदि आपने बारहवीं है वो आर्ट्स से की है तो आपको R B S C twelfth ये वाला सेलेक्ट करना है। और यदि आपने किसी साइंस सब्जेक्ट से की है तो जिस भी सब्जेक्ट से की है, जैसे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से की है तो आपको ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वाला करना है, या आपने मैथमेटिक्स से किया है तो भी ये वाला करना है, ठीक है साथियों। जिन्होंने आर्ट्स वगैरह से किया है, आर्ट्स या कॉमर्स से, और B S C R B S C R E से किया है, राजस्थान बोर्ड से किया है, तो उनके लिए ये वाला चूज़ करना है। अधिकतर साथी इसी कैटेगरी के होंगे, और जो साथी इस कैटेगरी के नहीं हैं, जिन्होंने सी बी एस ई से किया है वो यहाँ करते हैं, और जिन्होंने बारहवीं में साइंस से किया है, जो सब्जेक्ट से किया है वो सब्जेक्ट वाला ग्रुप जो भी है उनका वो चूज़ कर लें। जैसे मेरे आर्ट्स है तो मैं ये डालूंगा, ठीक है। और यहाँ सबसे बड़ी समस्या आ रही है सभी लोगों के सामने कि कौन सा कैसे डालेंगे, ठीक है साथियों। तो आप लोगों को इसमें है वो कौन सा चूज़ करना है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ प्लस टू वाला यदि इसमें ऑप्शन आ रहा है तो आप वो चूज़ करेंगे, ठीक है। ये प्लस टू लेवल ये करना है। और जो साइंस वाले हैं उनको है वो इसमें से यदि आपका साइंस का आ रहा है तो ये साइंस लिखा आ रहा है, ये चूज़ करना है सब्जेक्ट का। और यदि आर्ट्स से हैं तो आपको यहाँ ये वाला सेलेक्ट करना है प्लस टू लेवल, ठीक है साथियों। जिन्होंने बारहवीं आर्ट्स से किया है तो यहाँ आर्ट्स का ऑप्शन आएगा। बाकी किसी भी ये जो जितनी सारी कैटेगरी उसमें किसी में भी आर्ट्स का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको इसमें प्लस टू लेवल वाला करके और यहाँ आर्ट्स सेलेक्ट करना है। आपने किस बोर्ड से किया है अपना B S E R Ajmer.
आपके रोल नंबर क्या थे वो आपको यहाँ रोल नंबर डाल देने हैं। कौन से सन में आपने पास करा है वो यहाँ आपको चूज करना है। ड्यूरेशन बारहवीं क्लास का बारह महीने का। रिजल्ट परसेंटेज में, यदि आपके ग्रेड में है तो ग्रेड में डालें और परसेंटेज में डालें, ठीक है। बारहवीं में आपके कितने परसेंटेज बने हैं वो यहाँ आपको परसेंटेज टाइप करने हैं। कितने मार्क्स का एग्जाम था, 650। 650 में से आपके कितने नंबर आए वो नंबर आपको यहाँ डालने हैं। और यदि आपके पास बारहवीं की मार्कशीट की पीडीएफ हैं तो आप यहाँ से अपलोड करें, और नहीं है पीडीएफ तैयार कोई बात नहीं, आप सीधा भी ऐड कर सकते हैं। ये ऐड हो गया। अब साथियों दसवीं और बारहवीं की चीज़ें अपडेट हो गई। अब सबसे बड़ी समस्या यहाँ बीए जिन्होंने कर लिया उसके आ रही है। बीए की क्वालिफिकेशन ऐड करने के लिए सब्जेक्ट का ग्रुप इसमें नहीं दिया हुआ है, इसलिए आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन में केवल दसवीं और बारहवीं ही ऐड करें। जहां किसी भी भर्ती में मांगा जाएगा आगे, वहां आप लोगों को बीए या बीएससी वगैरह की मैनुअली डिटेल फीड करनी होगी उस फॉर्म में। वन टाइम रजिस्ट्रेशन में यहाँ बीएससी का तो हो रहा है, देखिए मैं यहाँ बता दूँ आपको, यहाँ डिग्री जैसे हम लोग करते हैं तो डिग्री में यदि आप यहाँ ग्रेजुएशन लेवल और यहाँ बीए या बीएससी जिस भी सब्जेक्ट्स की है उसका तो आ रहा है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से आपने यदि किया है बीएससी तो आप इसमें कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही आप बीए चूज करेंगे तो बीए में है वो इतने सारे सब्जेक्ट्स के समूह आ रहे हैं, लेकिन इसमें यदि किसी ने पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री वगैरह से किया है तो उनके सब्जेक्ट्स वगैरह नहीं आ रहे हैं, और एक बार ही एक ही सब्जेक्ट आप चूज कर पा रहे हैं, जबकि बीए में तीन तीन सब्जेक्ट होते हैं। इसीलिए आपको यहाँ पे ये सब्जेक्ट वाला बीए वाला नहीं भरना चाहिए। मैं एक आपसे ये एडवाइस देना चाहूँगा कि आप यहाँ जो आपकी ग्रेजुएशन की डिटेल है उसको नहीं भरें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है साथियों। सेव एंड नेक्स्ट करके ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो गया। उसके बाद एक्सपीरियंस, यदि आपके पास किसी भी प्रकार का काम करने का एक्सपीरियंस है, इनमें से यदि आपके पास किसी कैटेगरी में आपने काम किया है तो वो आप एक्सपीरियंस कब से कब तक किया, सारी डिटेलें, ग्रेड पे, किस पद पर थे, सारी चीज़ें आप कब से कब तक थे इसमें डाल सकते हैं और उसका डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर सकते हैं, ठीक है साथियों। यदि ये आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो सेव एंड नेक्स्ट कर लें, और नहीं है तो आप ये अगला ऑप्शन चूज़ कर लें। डेबार्ड डिटेल्स, यानी आपको किसी भी परीक्षा में अवांछनीय सामग्री के साथ पकड़ा गया है, यानी आपके खिलाफ किसी भी प्रकार की कोई कार्रवाई हुई है तो आपको यहाँ विवरण डालना है, अन्यथा सेव कर दें, ठीक है साथियों। नेक्स्ट वाले ऑप्शन में आपके फ़ोटो, सिग्नेचर और सिग्नेचर, यहाँ फ़ोटो आपको है वो 50 से 100 के बी के बीच में चूज करना होगा। पहले आप फ़ोटो तैयार कर लें, उसकी साइज़ है वो 50 से 100 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सिग्नेचर इन हिंदी, आप है वो हिंदी में साइन करें, वो यहाँ अपलोड करने हैं, उसकी भी साइज़ है वो 20 से 50 के बीच में होना चाहिए। सिग्नेचर, ये सिग्नेचर आप इंग्लिश में या ये जो हिंदी वाला आपका है वो सेम भी हो सकता है, क्योंकि मैं इंग्लिश में करता ही नहीं हूँ, मेरे सिग्नेचर एक ही हैं, तो आप लोग ये भी चूज़ कर सकते हैं सेम। आधार का फ़ोटो, यहाँ आधार अपलोड नहीं करना है क्योंकि मेरा आधार इसमें वेरीफाई हो चुका है। जन आधार में आपका आधार नंबर जुड़ा हुआ है। जो भी आउट ऑफ स्टेट के व्यक्ति हैं उनको आधार अपलोड करना है। राजस्थान के जो भी व्यक्ति हैं जिनका आधार नंबर जन आधार कार्ड से ऐड हो रखा है उनको आधार कार्ड अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है। फिर आप जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट करेंगे।
ये थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि ये चीज़ें अपलोड होने में टाइम लेती है। ये आपका अपलोड सबसे लास्ट ऑप्शन आ रहा है इनक्लोजर डिटेल्स। यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं, यानी आपके पास जो भी सर्टिफिकेट हो, जैसे कैटेगरी सर्टिफिकेट और कोई सर्टिफिकेट्स हो, मूल निवास हो, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो, अदर्स डॉक्यूमेंट, पर्सनली कोई डॉक्यूमेंट्स हो, तो आप वो यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। ठीक है साथियों, जैसे birth certificate, marriage certificate, NET SET, आपके पास जो भी सर्टिफिकेट हो, दसवीं का सर्टिफिकेट, बारहवीं का सर्टिफिकेट, आप सभी की है वो अपलोड कर सकते हैं पीडीएफ बना करके। पीडीएफ की साइज़ 500 के बी से कम होनी चाहिए। आपके पास यदि डॉक्यूमेंट्स हैं तो उनको बारी बारी से सबको अपलोड कर दें ताकि आगे आने वाले टाइम में आपको कभी भी दोबारा देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और फिलहाल आपके पास नहीं भी है तो आप नहीं करें तो भी ये चल सकता है। इस प्रकार से आप है वो वन टाइम रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। अब जैसे कई साथी काम कर रहे थे, बीच में करते करते यदि लॉग आउट हो गया, यानी आपके S S O I D log out हो गया, तो ऊपर ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन आ, आ रहा है, यहाँ से आप दोबारा खोल सकते हैं। जैसे ही खोलेंगे आपके सामने, यहाँ मैं एक पुनः बता दूं कि जन आधार कार्ड नंबर में आपका नाम, आधार नंबर, पिता का नाम, माता का नाम, date of birth, mobile number, mail ID, ये सारी चीज़ें अपडेट होना आवश्यक है। इनमें किसी भी प्रकार का भविष्य में बदलाव संभव नहीं होगा, इसलिए आप सोच समझ करके सही तरीके से इस काम को करें। ठीक है साथियों, एक बार पुनः आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।